Hello everyone, welcome back to the channel. So अभी कल ही President election का रिज़ल्ट आया है और रिज़ल्ट क्या रहा है आप सभी जानते होंगे। द्रौपदी मुर्मू ये हमारी नेक्स्ट President होने वाली हैं, तो इनके बारे में कुछ बात करेंगे, साथ ही President से रिलेटेड भी कुछ चीज़ें देख लेंगे। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले द्रौपदी मुर्मू की बात की जाए तो इनका जन्म कहाँ हुआ था? उड़ीसा में हुआ था। उड़ीसा का मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट का अपर बेदा विलेज जो है, यहाँ पर इनका 1958 में जन्म हुआ था, एक संथाली ट्राइबल फैमिली में। अब संथाली जो है ये एक ट्राइबल कम्युनिटी है एंड I hope कि ट्राइब्स इन इंडिया करके ये टॉपिक आपको कवर करवाया गया है, तो आप लोग देख लीजिएगा। Santhali tribal I don't know exactly, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली ये कवर किया गया होगा, तो आप वो वीडियो जाकर देख लीजिएगा। अब बात करें द्रौपदी मुर्मू ये uh, किस पार्टी से बिलोंग करती हैं, तो भारतीय जनता पार्टी बीजेपी से बिलोंग करती हैं। इनके हस्बैंड श्याम चंद्र मुर्मू 2014 में जिनकी मृत्यु हो गई थी, और क्योंकि इनकी ज़िंदगी बहुत स्ट्रगल वाली रही है, अपने दो बेटों, अपने हस्बैंड और आ, कई सारे फैमिली मेम्बर्स को इन्होंने कुछ टाइम पीरियड के दौरान ही खोया था, तो ये चीज़ है। फिर उसके बाद देखें तो ये झारखंड की गवर्नर रह चुकी हैं। 18 मई 2015 को गवर्नर के रूप में इनको अपॉइंट किया गया था और ये झारखंड की पहली वुमेन गवर्नर बनी थी। और इसके साथ ही किसी भी इंडियन स्टेट में पहली फीमेल ट्राइबल लीडर बनी थी ये, from Orissa to be appointed as governor. तो अब तक किसी भी स्टेट में कोई ट्राइबल वुमेन गवर्नर के रूप में नियुक्त नहीं हुई है, ये पहली थी जो उड़ीसा से हैं और झारखंड की गवर्नर बनाई गई थी। नेक्स्ट अब बात करते हैं जो President के इलेक्शन हुए हैं, इससे रिलेटेड थोड़ी सी जानकारी ले लीजिए। तो President का जो इलेक्शन होता है, President इलेक्ट किए जाते हैं, वो एक इलेक्टोरल कॉलेज के थ्रू इनका अपॉइंटमेंट किया जाता है या फिर चुने जाते हैं। इलेक्टोरल कॉलेज क्या होता है, तो इलेक्टोरल कॉलेज में बहुत सारे लोग हैं जो मिलकर अप्रत्यक्ष रूप से चुनाव करते हैं, यानी कि हम डायरेक्टली नहीं चुनते हैं, हमारे प्रतिनिधि इनको चुनते हैं, ठीक है। और इनके जो President का इलेक्टोरल कॉलेज होता है, इसमें कौन कौन होते हैं शामिल, तो इसमें elected members of both houses होते हैं, राज्यसभा और लोकसभा दोनों के ही इलेक्टेड मेंबर्स जो हैं, ठीक है, नॉमिनेटेड यहाँ पर शामिल नहीं होते हैं। इसके अलावा legislative assemblies of all states including Delhi and Puducherry, Delhi और पुडुचेरी की भी लेजिस्लेटिव असेंबली है, हालांकि ये यूटी है, लेकिन क्योंकि यहाँ की लेजिस्लेटिव असेंबली है तो यहाँ के भी इलेक्टेड मेंबर्स जो हैं वो President के चुनाव में भाग लेते हैं। Nominated members of Rajya Sabha and state assemblies are not eligible to vote, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। फिर इसके बाद आ, कितना वोट वेटेज कितना होता है वोटिंग का, तो 700 की वैल्यू होती है सभी एमपीज़ की, ठीक है। Each MP's vote carries a fixed vote value of 700, but in the case of MLAs जब हम पार्लियामेंट की बात कर रहे हैं, एमपीज़ की बात कर रहे हैं, तो उनकी वैल्यू है 700, ठीक है। लेकिन जब हम लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर्स की बात करते हैं तो इनकी वोट वैल्यू कैलकुलेट होती है based on the population of the state, ठीक है। फॉर एग्जांपल जो यूपी है वहाँ के जो एमएलएज़ हैं उनकी वोट की वैल्यू कितनी है, वो हाईएस्ट है 208। और सिक्किम जो है क्योंकि एक छोटा सा स्टेट है और पॉपुलेशन भी बहुत कम है तो यहाँ की वैल्यू लोएस्ट है, 7 है, ठीक है। तो पॉपुलेशन स्टेट की जिस तरह की है उसी के आधार पर वोटिंग वैल्यू कैलकुलेट की जाती है और उत्तर प्रदेश की हाईएस्ट है, सिक्किम की लोएस्ट है। इसके बाद एक चीज़ और याद रख सकते हैं, सेक्रेटरी जनरल ऑफ राज्यसभा जिनका नाम है पीसी मोदी, ये रिटर्निंग ऑफिसर थे इस इलेक्शन के लिए, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं। क्वेश्चन पर आते हैं, हाल ही में भारत के 15वें राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो ये हैं द्रौपदी मुर्मू। फोर्टीन्थ कौन थे? रामनाथ कोविंद। भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? तो ये भी हैं द्रौपदी मुर्मू। पहली कौन थी? तो प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, ये पहली हमारी President of India थी, ट्वेल्थ President थी ये। 25 जुलाई 2007 से जुलाई 2012 तक का इनका कार्यकाल था और ये first female president of India थी। और ये कौन सी पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग करती हैं? इंडियन नेशनल कांग्रेस से। द्रौपदी मुर्मू ये सेकंड वुमेन President हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति चुने जाने वाली पहली आदिवासी महिला कौन बनी है? तो ऑफ कोर्स द्रौपदी मुर्मू पहली ट्राइबल कम्युनिटी से बिलोंग करने वाली हमारी President है। अब कुछ स्टैटिक जीके की बात करते हैं, तो who was the first president of India? ये थे राजेंद्र प्रसाद। कहाँ से बिलोंग करते थे, which state? तो बिहार से थे राजेंद्र प्रसाद, बिहार के भी सिवन से बिलोंग करते थे। Who was the first Muslim president of India? तो ये हैं doctor Zakir Hussain. Who is the first Dalit president of India? ये है K Narayanan. Who was the first Sikh president? तो ये थे Giani Zail Singh. First women president Mrs Pratibha, Pratibha Devi Singh Patil, twelfth president थी। Which president of India was elected unopposed? तो ये थे नीलम संजीवा रेड्डी। और which two presidents of India died during his tenure? अपने कार्यकाल के दौरान ही इनकी मृत्यु हो गई थी, तो ये थे जाकिर हुसैन और फ़खरुद्दीन अली अहमद। राष्ट्रपति बनने से पहले द्रौपदी मुर्मू किस राज्य की राज्यपाल थीं? तो हमने पीछे देखा झारखंड की राज्यपाल ये रह चुकी हैं 2015 से 2021 तक। राष्ट्रपति के चुनाव में द्रौपदी मुर्मू का प्रतिद्वंदी कौन था, अपोजिट कैंडिडेट कौन था इनका? तो ये थे यशवंत सिन्हा, जो कि कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते हैं। इनके बारे में थोड़ी सी चीज़ें देखें तो ये हमारे फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर भी रह चुके हैं, पहले 1990 से 1991, चंद्रशेखर सरकार में, उसके बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2002 में अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार के दौरान तीन सालों के लिए फाइनेंस मिनिस्टर थे। ठीक है, पहले ये बीजेपी का ही पार्ट थे और साथ ही ये फॉर्मर आईएएस ऑफिसर भी रह चुके हैं। ठीक है, यशवंत सिन्हा। इनकी एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है जो इन्होंने की थी अपने फाइनेंस मिनिस्ट्री के दौरान, तो इन्होंने 1998-99 बजट में पहली बार ये बजट इन्होंने मॉर्निंग में पेश किया था। ठीक है, इससे पहले ब्रिटिश एरा से चला आ रही थी वो प्रथा कि बजट शाम को पेश किया जाता था, लेकिन इन्होंने जब जिस दौरान ये फाइनेंस मिनिस्टर थे तो इन्होंने मॉर्निंग में पहली बार उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे का बजट पेश किया था। अब देखिए आगे President of India के बारे में जो बेसिक संवैधानिक चीज़ें हैं उनके बारे में है आगे की स्लाइड्स, तो ये हम अलग एक वीडियो में कवर कर चुके हैं, तो आपको पूरा कंप्लीट अच्छे से सारी जानकारी लेनी है तो president of India by IndoLogus करके आप सर्च करेंगे तो आपको वीडियो मिल जाएगी। बाकी हम एक ऊपर से देख लेते हैं थोड़ा। ठीक है, तो President कौन होते हैं? First citizen of India, he is a part of parliament, parliament के पार्ट होते हैं। पार्लियामेंट के तीन पार्ट होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और President. ठीक है, इन तीनों को मिलाकर पार्लियामेंट कहा जाता है। पाँच साल के लिए इनका चुनाव होता है, चुने जाते हैं और एलिजिबिलिटी चाहिए कि इन्होंने पैंतीस साल की उम्र अपनी कंप्लीट कर ली हो, यानी कि पैंतीस वर्ष का कोई व्यक्ति ही President बन सकता है। साथ ही में he should be qualified to be elected as a member of Lok Sabha. Electoral electoral college क्या होता है और कौन कौन शामिल है हम पीछे ही देख चुके हैं। आगे देखें तो इनडायरेक्टली चुने जाते हैं, ये भी हमने बात कर ली है प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के द्वारा by means of single transferable vote. ठीक है, इसमें वही वेटेज वोटिंग की बात आती है। रेजिग्नेशन किसे देते हैं? Vice president of India को। Can be remove only in case of violation of constitution. कौन कंडक्ट करवाता है इलेक्शन? तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। पहले President हमने देख लिया, करंट है द्रौपदी मुर्मू, फिफ्टींथ है, फोर्टीन्थ थे रामनाथ कोविंद, और ये वही है जो हम पहले देख चुके हैं। कई सारे संवैधानिक पद हैं जिनकी नियुक्ति के लिए President जिम्मेदार होते हैं, जैसे कि गवर्नर किसी भी स्टेट का चुना जाना, चीफ जस्टिस और अदर जजेस of supreme court, chief minister of national capital territory of Delhi, CAG की नियुक्ति यही करते हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की नियुक्ति करते हैं, chairman and other members of UPSC और अटॉर्नी जनरल। इसी तरह की संवैधानिक जितनी नियुक्तियां हैं President के द्वारा ही की जाती हैं। ये सारे आर्टिकल्स हैं, तो दोबारा से वही चीज़ें रिपीट करने का मतलब नहीं है, आप अलग से वो वीडियो देख सकते हैं। क्वेश्चन देख लेते हैं, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद की अवधि से संबंधित है? तो ये है अनुच्छेद 56।
राष्ट्रपति पर महाभियोग शुरू किया जा सकता है कहाँ पर? तो ये दोनों ही हाउसेज में, लोकसभा और राज्यसभा में किया जा सकता है। भारत के राष्ट्रपति की महाभियोग की प्रक्रिया किस तरह की एक प्रक्रिया है? तो ये क्वासी जुडिशियल अर्धन्यायिक प्रक्रिया है। भारत के राष्ट्रपति के पास किस अनुच्छेद के तहत क्षमादान की शक्ति है? तो ये है 72, आर्टिकल 72 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति के लिए चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु कितने वर्ष होनी चाहिए? तो 35 वर्ष ये होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सशस्त्र बलों का सर्वोच्च कमांडर कौन है? तो ये President ही होते हैं। एक संघ राज्य क्षेत्र के प्रशासन के लिए कौन जिम्मेदार है जिसकी अपनी निर्वाचित विधानसभा नहीं है? तो इसके लिए President ही जिम्मेदार होते हैं, कोई भी यूनियन टेरिटरी जिसकी खुद की लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं है। भारत के राष्ट्रपति को कितनी बार फिर से चुना जा सकता है? तो for any number of terms कितनी भी बार चुना जा सकता है। निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति की शक्ति नहीं है? तो इनमें से जो स्टेट्स के सीएम होते हैं उनके अपॉइंटमेंट की शक्ति राष्ट्रपति के पास नहीं है। जो यूटीज़ हैं उनके सीएम की अपॉइंटमेंट की ड्यूटी इन्हीं की है। भारत के राष्ट्रपति द्वारा जारी अध्यादेश की अधिकतम अवधि कितनी हो सकती है? तो अध्यादेश जो जारी किया जाता है, ऑर्डिनेंस जारी किया जा सकता है, इसकी अधिकतम अवधि होती है छः महीने और छः हफ्ते। आर्टिकल 123 के तहत ऑर्डिनेंस पावर राष्ट्रपति की होती है। Now this is the question for you, who is elected as new president of Sri Lanka? Option है रानिल विक्रमसिंघे, महिंदा राजपक्षे, गोतबाया राजपक्षे या फिर Kumar Sangakkara. <laughs> I like the fourth, fourth option. Okay, so this is our video for this topic. I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और thank you so much for watching the video. जय हिंद।